हेलो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल अश्वन फामा एड्यूकेशन में दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कि फॉर्मा कंपनी में ड्यूटी टाइमिंग क्या होती है एक शिफ्ट कितने घंटे का होता है तो चलिए स्टॉट करते है आज का वीडियो और यदि आप हमारे चैनल पे नए है तो चैनल तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए दोस् सब्सक्राइब कर देते हैं तो हमें 8 घंटे की 3 शिफ्ट ABC मिल जाएगी ए शिफ्ट की जो टाइमिंग होती है वो सुबह 7 o'clock to 5.30 होती है बी शिफ्ट की जो टाइमिंग होती है वो दोपहर 3 o'clock to 11.30 होती है सी शिफ्ट की जो टाइमिंग होती है वो राग 11 से मौनिंग 7.30 होती है इसके अलावा कभी-कभी अगर वक जादा है तो 12 घंटे की भी शिफ्ट लगती है एक्स शिफ्ट जिसमें मौनिंग 7 o'clock से इवनिंग 7 o'clock 12 घंटे तक चलती है नेक्स्ट वाइश शिफ्ट जो की इवनिंग 7 o'clock से मौनिंग 7 o'clock तक 12 घंटे तक चलती है तो आप अपने shift के according duty continue रखते है एक और खास बात ये है कि ये जो आपकी shift है वो हर हफते change होती रहती है अब बात करते है weekly आफ की तो Sunday हमारा weekly off होता है अगर बात करे girls की तो उनकी हमेशा general shift या day में working होता है अगर आप former company में fresher join किये है तो starting में आपको day shift में रखा जाएगा तो ये थी duty timing और working hours के बारे में पूरी जानकारी दोस्तों आप बात कर लेते हैं है bus facility की अगर मैं हिमाचल प्रदेश के बद्दी की बात करूँ तो यहाँ पे लगभग 90% companies बस की सुविधा देते है अगर आपका कोई question है तू आप comment box में पूछ सकते है उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में थांक यू फो वाचिंग